आप सबका स्वागत है Mahatma Gandhi inter college online class में। आज हम लोग हरिशंकर परसाई का साहित्यिक परिचय एवं उनकी कृतियों का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हरिशंकर परसाई का साहित्यिक परिचय। श्री हरिशंकर जी का जन्म मध्य प्रदेश में इटारसी के निकट जमानी नामक स्थान पर 22 अगस्त सन 1924 ईस्वी को हुआ था। आरंभ से लेकर स्नातक स्तर तक इनकी शिक्षा मध्य प्रदेश में हुई। नागपुर विश्वविद्यालय से इन्होंने हिंदी में एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। परसाई जी ने कुछ वर्षों तक अध्यापन कार्य किया तथा साथ साथ साहित्य सृजन आरंभ किया। नौकरी को साहित्य सृजन में बाधक जानकर इन्होंने उसे तिलांजलि दे दी और स्वतंत्रता पूर्वक साहित्य सृजन में जुड़ गए। इन्होंने जबलपुर से वसुधा नामक साहित्यिक मासिक पत्रिका का संपादन और प्रकाशन आरंभ किया, परंतु आर्थिक घाटे के कारण उसे बंद कर देना पड़ा। इनकी रचनाएँ साप्ताहिक हिंदुस्तान, धर्मयुग आदि पत्रिकाओं में नियमित रूप से प्रकाशित होती रही। परसाई जी ने मुख्यतः व्यंग्य प्रधान ललित निबंधों की रचना की है। 10 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को जबलपुर में इनका देहांत हो गया। आइए अब देखते हैं हरिशंकर परसाई का साहित्यिक योगदान। परसाई जी हिंदी व्यंग के आधार स्तंभ थे। इन्होंने हिंदी व्यंग को नई दिशा प्रदान की और अपनी रचनाओं में व्यक्ति और समाज की विसंगतियों पर जो पर्दा था उसे हटाने का प्रयास किया। विकलांग श्रद्धा का दौर ग्रंथ पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। इसके अतिरिक्त उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान तथा मध्य प्रदेश कला परिषद द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया। इन्होंने इन्होंने जैसे इन्होंने कथाकार, उपन्यासकार, निबंधकार तथा संपादक के रूप में हिंदी साहित्य की महान सेवा की। आइए अब देखते हैं हरिशंकर परसाई की प्रमुख रचनाएँ। परसाई जी अपनी कहानियों, उपन्यासों तथा निबंधों में व्यक्ति और समाज की कमजोरी, विसंग विसंगतियों और आडंबरपूर्ण जीवन पर गहरी चोट करते हैं। इनकी प्रमुख रचनाएँ निम्नलिखित हैं। कहानी संग्रह हँसते हैं रोते हैं और जैसे उनके दिन फिरे। उपन्यास सबसे चर्चित इनके उपन्यास है रानी नागफनी की कहानी, तट की रेखा। निबंध संग्रह इनका है तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, बेईमानी की परत, पगडंडियों का जमाना, सदाचार का ताबीज, शिकायत मुझे भी है। और अंत में इनकी समस्त रचनाओं का संग्रह परसाई ग्रंथावली से परसाई ग्रंथावली के नाम से प्रकाशित हो चुका है। आइए अब देखते हैं साहित्य में स्थान परसाई जी का। परसाई जी हिंदी साहित्य के एक समर्थ व्यंग्यकार थे। इन्होंने हिंदी निबंध साहित्य में हास्य व्यंग प्रधान निबंधों की रचना करके एक विशेष अभाव को पूर्ण किया। इनकी शैली का प्राण व्यंग और विनोद है। अपनी विशिष्ट शैली से परसाई जी ने हिंदी साहित्य में अपना प्रमुख स्थान बना लिया है। इस तरीके से आज हम लोगों ने परसाई जी का साहित्यिक परिचय इस वीडियो के माध्यम से पढ़ा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। अगर आप चैनल पे भी तुरंत नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और किसी ज़रूरतमंद को वीडियो शेयर करिएगा ताकि वो भी इस वीडियो का जो है लाभ उठा सके। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।